मौसम चाहे जो भी हो, चाहे सर्दियों का मौसम हो, चाहे से गर्मियों का मौसम हो, आज की ये रेमेडी आपके चेहरे को हीरे की तरह चमकाने के लिए काफ़ी है। तो किस तरह से आपको ये तैयार करनी है, किस तरह से आपको इसे अप्लाई करना है, वो सारी चीज़ें हम आगे वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। तो बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको सारी चीज़ों का पता चलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। भाई अगर आपकी स्किन साफ सुथरी है, कोई भी दाग धब्बा आपकी स्किन पे नहीं है, नेचुरली ग्लो कर रही है, तो आपको ढेर सारा मेकअप करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती है। ढेर सारा छोड़ो, थोड़ा बहुत भी मेकअप करने की ज़रूरत नहीं।
आज मैं आपको बहुत
बहुत सिंपल सा मेथड यहाँ पे बताने वाली हूँ। जी हाँ, आपके घर में किचन में मौजूद दही, दही जो है ना कैल्शियम और प्रोटीन से भरपूर होती है। लैक्टिक एसिड भी इसमें भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि आपकी स्किन के दाग धब्बों को लाइटन करता है। साथ ही अगर आपको पिंपल्स वगैरह की समस्या रहती है तो उस चीज़ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहता है। अच्छा, इसमें क्रीम भी मिली रहती है, तो ये अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो उसके लिए भी आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करने का काम भी यही कर देगी। मतलब सारी स्किन प्रॉब्लम्स का एकमात्र सॉल्यूशन जब आपके किचन में है तो इधर उधर क्यों भटक रहे हो भाई। बस इसमें इक्का दुक्का हम ऐसी चीज़ें ऐड कर देंगे जो कि सोने पे सुहागा हो जाएगी और आपकी स्किन हमेशा एकदम मक्खन की तरह, इन सर्दियों में भी मक्खन की तरह सॉफ्ट रहेगी, ग्लोई रहेगी। और जब आपकी स्किन सॉफ्ट है, ग्लोई है, कोई दाग धब्बा नहीं है, तो बस आपको फिर कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो चलिए क्या करना है, क्या कौन सी चीज़ें इसमें दही में ऐड करनी है, देख लेते हैं।
रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले जो हमें चाहिए वो है दही। मैंने यहाँ पे लिया है घर का फ्रेश वाला दही। आप चाहें तो मार्केट वाला दही भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल होगा वो आप लीजिएगा। एक चम्मच दही मैंने यहाँ पे लिया है, जो कि बहुत है आपके एक फेस के लिए। अगर आप इस रेमेडी को अपने हाथों पे, पैरों पे भी अप्लाई करना चाहते हैं तो क्वांटिटी को थोड़ा ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। अभी मेरे हाथ में है ये लेमन, विटामिन सी से भरपूर लेमन हमारी बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन होता है। लेकिन अगर किसी को भी लेमन से एलर्जी हो, सूट नहीं करता हो, तो वो इसे स्किप कर सकता है और इसकी जगह पे टमाटर का जूस, टमाटर का जूस यूज़ कर सकते हैं या फिर आप ऑरेंज जूस यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि टमाटर और ऑरेंज दोनों ही विटामिन सी से भरपूर होते हैं। तो जो भी चीज़, तीन चीज़ें मैंने बता दी हैं, या तो आप लेमन लीजिएगा, टमाटर का जूस लीजिएगा या फिर आप ऑरेंज जूस लीजिएगा। तो एक चम्मच से कम ही अगर आप लेमन ले रहे हो तो थोड़ा कम ही रखिएगा, बाकी अगर ऑरेंज या फिर टमाटर का जूस ले रहे हो तो एक चम्मच आप ले सकते हैं। इसके बाद अब जो नेक्स्ट चीज़ हम ले रहे हैं वो है ये हनी। जी हाँ, शहद हमारी बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम के लिए फ़ायदेमंद होता है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर शहद आपकी स्किन को नेचुरली मॉइस्चराइज़ करने का भी काम करता है और साथ ही साथ अगर फेस पे कोई भी दाग धब्बा है, टैनिंग की समस्या है, झाइयों की समस्या के लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होता है आपका शहद। तो इस तरीके से तीनों चीज़ों को हमने कर लिया अच्छे से मिक्स। तीन चीज़ें हमने यहाँ पे यूज़ की हैं अभी तक और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे ताकि अभी ना ये जो मेरा शहद है सर्दियाँ हैं तो सर्दियों के मौसम में थोड़ा जम सा गया है, इसलिए मिक्स करने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। बाकी अच्छे से मिक्स हो जाता है, जैसे ही आपकी स्पून थोड़ा सा रब करते करते ये मिक्स हो जाता है। तो थोड़ा सा टाइम ज़रूर लग सकता है, बट आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद अब जो नेक्स्ट चीज़ आपको यूज़ करनी है वो है ये विटामिन ई के कैप्सूल्स। जी हाँ, विटामिन ई ब्यूटी विटामिन के नाम से जानी जाती है और मैंने ये पूरा पैकेट ही ले रखा है क्योंकि मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ कि मेरी बहुत फेवरेट है विटामिन ई। जब भी कोई दाग धब्बा, पिंपल्स जब मुझे हो जाते हैं उसके बाद फिर एक दाग जैसा छूट जाता है स्किन पे, तो उसको रिमूव करने के लिए मैं इसी विटामिन ई का यूज़ करती हूँ। और अगर आपको झाइयों की समस्या है, कोई भी दाग धब्बे हैं आपके फेस पे, तो विटामिन ई रेगुलर आप यूज़ करते रहिए। आप देखोगे कि आपकी स्किन से चाहे जितने भी ज़िद्दी दाग दाग धब्बे क्यों ना हो, वो सब के सब क्लीन हो जाते हैं। थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है, जो नेचुरल चीज़ें होती हैं जिन्हें हम घर पे खुद से बनाते हैं, लगाते हैं, तो उनमें थोड़ा टाइम ज़रूर लग जाता है, लेकिन बहुत ही इफ़ेक्टिव ये चीज़ें होती हैं। तो इस तरह से विटामिन ई का सिर्फ एक कैप्सूल, एक चम्मच के लिए मैंने एक ही कैप्सूल यूज़ किया है। फोर हंड्रेड एम जी का ये कैप्सूल है। ये कैप्सूल आपको नियर बाई मेडिकल स्टोर पे भी मिल जाते हैं, आप ऑनलाइन भी परचेज़ करके रख सकते हैं। मैंने ये ऑनलाइन परचेज़ करके मैंने पूरा ही डिब्बा मंगवा दिया था, जो कि मेरे बहुत काम का है। तो बस अच्छे से इस पैक को एक बार फिर से मिक्स कर लीजिए और अब आपका पैक जो है बनके हो गया है रेडी। अब आपको कुछ और नहीं ऐड करना है क्योंकि इसमें सारी चीज़ें हमने वो ऐड कर दी हैं जो कि आपकी स्किन के लिए फ़ायदेमंद है, आपकी स्किन को ग्लो करने के लिए, चमकदार बनाने के लिए, मॉइस्चराइज रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया ये पैक बन के रेडी हुआ है। तो अच्छी तरह से इसे अप्लाई कीजिए अपने फेस पे, लगभग पाँच दस मिनट के लिए मसाज भी ज़रूर कीजिए। मसाज करने से एक तो आपकी स्किन टाइट होती है, अगर आपको झुर्रियों की समस्या हो रही है, मतलब आपकी स्किन लटकती हुई नज़र आती है, रिंकल्स पड़ना स्टार्ट हो चुके हैं, तो आपको ये काम ज़रूर करना चाहिए। आप कोई भी फेस मसाज क्रीम लेकर के भी आपकी अपने फेस को अच्छे से मसाज कर सकते हैं। आप कोकोनट ऑयल या फिर बादाम का ऑयल ये यूज़ करके भी अपने फेस में अच्छी तरह से मसाज कर सकते हैं। तो लगभग पाँच दस मिनट के लिए मसाज ज़रूर कीजिए और उसके बाद आप इसे लगभग आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए। फिर आप अपने चेहरे को ठंडे पानी से धो सकते हैं। और अगर आप रात को ये काम कर रहे हैं तो मॉर्निंग में आप फिर जिस भी तरह से फेस वॉश करते हैं, उस तरह से फेस वॉश कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए, ना सिर्फ़ आपको पैक पे ही ध्यान देना होता है, आपको अपने खान पान में भी सुधार लाना होता है। अगर आपके फेस पे बहुत सारे पिंपल्स होते रहते हैं, बहुत झाइयों की अगर आपको समस्या है तो खान पान में ज़रूर चेंजेस लाइए, हरी सब्ज़ियाँ खाइए। इस तरह से कच्ची सब्ज़ियाँ खाने से, जैसे गाजर, मूली अगर आप कच्ची खाते हो तो बहुत बेनिफिट मिलता है। इसके अलावा खूब सारा पानी पीना चाहिए। आप लगभग तीन से चार लीटर पानी पीजिए तो आप देखोगे कि आपकी स्किन में खुद ब खुद नेचुरली ग्लो आ रहा है। साथ ही इससे आप बहुत सारी बीमारियों से भी बचे रहोगे, इम्यून सिस्टम स्ट्रांग बनेगा। अच्छा एक और मैं नुस्खा आपको बता रही हूँ कच्चे दूध का। कच्चे दूध में अगर आप रेगुलरली हल्दी यूज़ करते हैं, हल्दी देखिए प्योर फॉर्म में अगर हो तो उसके अच्छे बेनिफिट मिलते हैं, और गलती से अगर आप मिलावटी हल्दी अपने फेस पे यूज़ कर लेते हैं तो आपको कोई भी स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती है, पिंपल्स हो सकते हैं, रैशेज़ हो सकते हैं। तो ये मैंने कस्तूरी हल्दी ली है, आप अम्बा हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हल्दी की एक प्योर फॉर्म होती है, अगर आपके घर में है कहीं तो आप उसे भी यूज़ में ला सकते हैं। बस एक चुटकी भर हल्दी ही आपको यहाँ पे यूज़ में लानी होती है, बहुत ज़्यादा नहीं। और आप देखोगे अगर आप इस काम को भी डेली रात को सोने से पहले करते हो ना, तो आप देखोगे आपकी स्किन पे बहुत ही बढ़िया ग्लो आता है, चमक आती है।
तो जैसा कि अभी आपने देख लिया, बहुत सारी चीज़ों को इकट्ठा करने की ज़रूरत नहीं है, बस घर में मौजूद इक्का दुक्का चीज़ें ही हमने इसमें ऐड की हैं और बस आपकी स्किन के लिए काफ़ी है। स्किन केयर के लिए आप इसे डेली बेसिस पे भी यूज़ में ला सकते हैं और अगर आपके पास इतना टाइम नहीं रहता है तो तीसरे दिन, हफ़्ते में दो बार, हफ़्ते में एक बार आप इसे यूज़ में ला सकते हैं और पा सकते हैं बेदाग निखरी हुई स्किन। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। भाई मेरी बातों में भी भरोसा करने की ज़रूरत नहीं है, पहले आप ट्राई कीजिए, जब आपको फ़ायदे मिलेंगे ना तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और साथ ही चैनल अगर अच्छा लग रहा है, इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे घरेलू नुस्खे आप जानना चाहते हैं तो बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया बढ़िया नुस्खे लेकर के आती हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, तभी नेक्स्ट आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते हैं। तो बाकी भाई वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक का बटन दबाने में क्या जाता है, एक लाइक दबा दीजिएगा। और बस फिर आज के वीडियो की कर रही हूँ मैं यहीं पे एंडिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.